नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB TECH में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के जो विभिन्न कार्यालय हैं, सरकारी कार्यालय हैं, वो 20 अप्रैल से खोले जाने के संबंध में ऑफिशियल विज्ञप्ति जारी हो गई है। आप लोग देख पा रहे होंगे उत्तर प्रदेश शासन 17 अप्रैल की ऑफिशियल नोटिस है ये। कौन कौन से कार्यालय खुलेंगे इस बारे में कंप्लीट जानकारी यहाँ पर दी गई है, ठीक है। सबसे ज़्यादा अपडेट आप लोगों के लिए है कि जिस भर्तियों का आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं, जो वैकेंसी लटकी पड़ी हैं, वो सभी कार्यालय यहाँ पर खुलेंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं विज्ञप्ति में क्या-क्या यहाँ पर चीज़ें मेंशन की गई हैं। तो यहाँ पर दिया गया विषय, सरकारी कार्यालयों में कोरोना वायरस नए कोविड नाइन्टीन के संबंध में सरकारी कार्यालयों को 20 अप्रैल 2020 से खोले जाने के संबंध में 20 अप्रैल से कार्य खुलेंगे, ठीक है। उससे पहले यहाँ पर बोला गया है कि police, home guard, civil defence, अग्निशमन, आकस्मिक सेवाएं, आपदा प्रबंधन, कारागार, नगर निकाय बिना किसी प्रतिबंध के यथावत अपने कार्यों को संपादित करते रहेंगे। एक नंबर में उन सभी विभागों को मेंशन किया गया है जो ऑलरेडी सेवा में हैं, इमरजेंसी सर्विसेज के अंतर्गत जो चीज़ें आती हैं, जो विभाग आते हैं, उनको पॉइंट नंबर वन पे मेंशन किया गया है। मेन बात दो नम-, नंबर दो पर लिखी है जिसको आपको समझना है। लिखा है प्रदेश के सभी विभागाध्यक्ष, कार्यालयाध्यक्ष एवं समूह का तथा खा के सभी अधिकारी कार्यालयों में उपस्थित रहेंगे, ठीक है। आगे लिखा है कार्यालयों में प्रत्येक कार्य दिवस में समूह ग एवं समूह घ यथा आवश्यक 33% तक के कार्मिकों की उपस्थिति सुनिश्चित कराने की व्यवस्था के लिए विभागाध्यक्षों, कार्यालयाध्यक्षों के स्तर से आवश्यकता का निर्धारण करते हुए रोस्टर तय किया जाएगा। विभागाध्यक्षों, कार्यालय अध्यक्षों को सुझाव दिया जाता है कि वो अपने यहाँ कार्यरत कर्मचारियों का रोस्टर इस प्रकार बना लें कि ऐसे कर्मी अल्टरनेट दिवस में कार्यालय आएँ, परंतु इससे शासकीय कार्य में कोई व्यवधान उत्पन्न न हो। शासकीय कार्य हेतु आवश्यक कार्मिकों को ही कार्यालय में बुलाया जाए। कार्यालय की अवधि में सोशल डिस्टेंसिंग एवं अन्य सुरक्षात्मक उपायों का पूरा ध्यान रखा जाए। रोस्टर के अनुसार घर से कार्य संपादित कर रहे कार्मिकों कार्मिक इस अवधि में अपने मोबाइल एवं इलेक्ट्रॉनिक साधनों के माध्यम से कार्यालय के संपर्क में रहेंगे। उन्हें आवश्यकता पड़ने पर कार्यालय बुलाया जा सकेगा। अब दोस्तों मैं आपको अपने शब्दों में बताता हूँ कि यहाँ पर मेंशन है क्या। यहाँ पर ये लिखा है कि जितने भी कार्यालय हैं, जितने भी विभागाध्यक्ष हैं, वो सभी खुलेंगे, चाहे आपका उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हो, चाहे उत्तर प्रदेश हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट हो, या फिर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग हो, सभी कार्यालय खुलेंगे, ठीक है। और समूह का और खा के जितने भी अधिकारी हैं, अध्यक्ष, चेयरमैन जो भी होते हैं, ये सभी वहाँ पर उपस्थित रहेंगे, ठीक है। पहली बात तो ये बात समझ में आ गई।
दूसरा यहाँ पर यह दिया गया कि जो समूह गा एवं घा के कर्मचारी हैं, ग्रुप सी ग्रुप डी, वो एक तिहाई कर्मचारी ही उपस्थित रहेंगे। अब जो विभागाध्यक्ष हैं वो रोस्टर तय करेंगे कि किस किस कर्मचारी की ज़रूरत है, उन उन कर्मचारियों को वरीयता देते हुए एक रोस्टर बनाएंगे। ठीक है, रोस्टर के हिसाब से अल्टरनेट डे में सभी कर्मचारियों को बारी बारी से बुलाएंगे। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि ऐसे कर्मचारी जो घर पे रहेंगे वो अपना अलर्ट रहेंगे, मोबाइल या टेलीफोन या कंप्यूटर के माध्यम से संपर्क में रहेंगे कि जिससे ज़रूरत पड़े तो उनको बुलाया जा सके। ठीक है, तो अब हम बात कर लेते हैं शिक्षा विभाग को लेकर के कि क्या-क्या यहाँ पर भर्तियाँ हैं, कौन-कौन से रिजल्ट इस बीच जारी हो सकती हैं। वैसे तो ये जो नोटिफिकेशन इसमें बाकी सारी चीज़ें लिखी गई हैं, ठीक है, तो वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट था वो हमने आपको बता दिया। फिर भी अगर पूरी प्रेस विज्ञप्ति आप पढ़ना चाहते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल रहेगी, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके इसको पढ़ पाएंगे। तो दोस्तों अगर 20 अप्रैल से सभी कार्यालय खुल जाएंगे तो आपके उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड TGT PGT भर्ती 2016 की बात करें तो कुछ रिजल्ट जारी हो सकते हैं। आप लोग जानते हैं 3 मई तक लॉकडाउन है तो इंटरव्यू तो जो पेंडिंग है वो नहीं शुरू होंगे, लेकिन जिनके साक्षात्कार पूरे हो चुके हैं उनके रिजल्ट ज़रूर जारी हो सकती हैं। इसी तरीके से लोक सेवा आयोग में जो पिछले रिजल्ट पड़े हैं काफ़ी सारे, उनको जारी किया जा सकता है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगर उसकी यूपी ट्रिपल एस सी की अधीनस्थ शिक्षा सेवा चयन को ले लेकर के, तो यूपी ट्रिपल एस सी से जो भी ग्रुप सी या डी की भर्तियां होती हैं वहां पर भी रिजल्ट जारी किए जा सकते हैं। यहाँ आपको दिखा रहे हैं ये एक प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई थी 20 मार्च 2020 को, इसमें ये बताया गया था कि TGT PGT 2016 के जो इंटरव्यू हैं वो 23 मार्च से लेकर के 5 अप्रैल के बीच जो होने थे उनको स्थगित कर दिया गया था, रोक दिया गया था। अब कौन-कौन से ऐसे इंटरव्यू दोस्तों बचे हैं जो शेड्यूल्ड थे तीसरे चरण के लिए, तो 23 तारीख से इंटरव्यू रोके गए, तो इसका मतलब 5, 6 और ये 7 नंबर के जो हैं, यानी विज्ञान अंग्रेजी, विज्ञान अंग्रेजी, विज्ञान अंग्रेजी। हालांकि ये शुरुआत से ही चल रहे थे विज्ञान और अंग्रेजी यहाँ बीच से आया था। ठीक है, तो दोस्तों अगर बात कर लेते हैं तो विज्ञान और अंग्रेजी का रिजल्ट क्या आ सकता है, तो विज्ञान और अंग्रेजी का रिजल्ट फिलहाल अभी नहीं आएगा क्योंकि इसका अभी तक इंटरव्यू पूरा नहीं हुआ है। तो कौन सा रिजल्ट दोस्तों टीजीटी का आ सकता है, तो दोस्तों टीजीटी की अगर बात करते हैं तो शारीरिक शिक्षा का ऑलरेडी आ चुका है रिजल्ट, आप लोग चेक कर सकते हैं। आपका गृह विज्ञान का ये जो इंटरव्यू है पूरा हो चुका है 21 मार्च को, ठीक है, और 23 मार्च से इंटरव्यू बंद किए गए थे, स्थगित किए गए थे। तो टीजीटी होम साइंस का ऐसा रिजल्ट है जो आपका आ सकता है क्योंकि इसका पूरा इंटरव्यू कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और पीजीटी की तो सभी रिजल्ट आ चुके हैं जितने शेड्यूल्ड थे, बाकी चौथे चरण में जो इंटरव्यू हैं वो अभी शेड्यूल नहीं है, वो लॉकडाउन के बाद ही आपके ओपन होंगे।
ठीक है, तो ये आपका होम साइंस का रिजल्ट आ सकता है। इसी तरीके से अगर लोक सेवा आयोग की बात करते हैं तो वहाँ पर कई और रिजल्ट हैं। अगर उसमें L T grade Hindi social science result को लेकर के बात करते हैं तो अगर मामला सेटल हो जाता है तो उसका भी रिजल्ट जारी हो सकता है। ठीक है, और अन्य विभागों में जो भी है वो भी जो रिजल्ट लगभग घोषित तो होने हैं वो भी रिजल्ट जारी हो सकते हैं। नई भर्तियाँ फ़िलहाल अभी नहीं आएंगी, बहुत से लोग पूछते रहते हैं। तो ये दोस्तों हो गई पूरी कंप्लीट अपडेट। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप शिक्षक भर्ती या उत्तर प्रदेश की किसी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर हम लोग उत्तर प्रदेश के विभिन्न भर्तियों के बारे में एवं शिक्षक भर्तियों के बारे में कंप्लीट जानकारी देते हैं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।